पश्चिम बंगाल में हुए लोकसभा चुनाव में बीजेपी के बढ़ते कदमों ने Mamta Banerjee की चिंता बढ़ा दी है। सूबे में कमजोर पड़ी टीएमसी को मजबूत करने के लिए ममता एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर बैठकों का दौर तो जारी है ही, वहीं अब ममता ने एक ऐसा प्लान तैयार किया है जिससे बीजेपी के विजयी रथ पर ब्रेक लगना तय है। लोकसभा चुनाव में महागठबंधन के लिए कांग्रेस पार्टी ने टीएमसी से साथ आने की अपील की, मगर उस वक्त पश्चिम बंगाल की सीएम Mamta Banerjee ने अकेले चुनाव लड़ने की बात कहकर कांग्रेस की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। लेकिन 23 मई को जब चुनावी नतीजे सामने आए तो उसने Mamta Banerjee के पैरों तले जमीन खिसका दी, क्योंकि बीजेपी पश्चिम बंगाल में 2 से सीधे 18 सीटों पर पहुंच गई, जबकि 34 सीटों पर कब्जा करने वाली टीएमसी 22 सीटों पर सिमट कर रह गई। इस हार के बाद अब Mamta Banerjee को महागठबंधन की ताकत का एहसास हो रहा है। इसलिए तो सूबे की मुखिया ने विधानसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस और CPM से साथ आने की अपील की है। Mamta Banerjee ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि अगर हमें राज्य से बीजेपी को हटाना है तो साथ आना होगा। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद अब बीजेपी की नजर विधानसभा चुनाव पर है, जिसकी तैयारियां उसने शुरू भी कर दी है। पार्टी लगातार अपने कार्यक्रमों से आगे बढ़ने की कोशिश करने में जुटी है, जिसे रोकने के लिए ही Mamta Banerjee ने ये प्लान तैयार किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं ममता भी जानती हैं कि बीजेपी जिस तरह से अपने विजयी अभियान पर आगे बढ़ रही है, बिना विपक्ष के साथ आए बीजेपी को रोक पाना बेहद मुश्किल है। इसलिए अब ममता ने कांग्रेस और CPM से साथ आने की बात कही है। ममता की इस कोशिश पर दोनों दल अब क्या कदम उठाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। DB Live की रिपोर्ट।